तो आज का वीडियो स्टार्ट कर रहा हूँ। वीडियो है हॉर्स वाले One Pice Coin के ऊपर, जिसको घोड़े वाला कॉइन भी बोला जाता है। तो ये सिक्के जो 1950 से 1955 के बीच में आए थे, इसकी पूरी डिटेलिंग आज बताऊंगा मैं आपको, और कुछ ऐसी भी बातें मिंट मार्क से रिलेटेड पता चलेगी जो बहुत लोगों को नहीं पता है। तो टेक्निकल स्पेसिफिकेशन पे भी बात होगी, प्राइसिंग पे भी बात होगी, और साथ में कौन से ऐसे सिक्के हैं इसमें जो Scare कैटेगरी के हैं, जो रेयर कैटेगरी के और जो जनरल है, मतलब सभी एक ही वीडियो में कवर करके इन स्पाइस वाले कॉइन्स की डिटेलिंग को हम इस एक वीडियो में कंप्लीट कर देंगे। तो उम्मीद करूंगा कि आप लोग पूरा वीडियो देखोगे। सिर्फ फ़ोटो देख के घोड़े वाला सिक्का है तीन सौ, पाँच हज़ार, दस हज़ार या तीस हज़ार में बिक रहा है, ऐसा देख के आप मुझे फ़ोटो भेजना मत स्टार्ट करो। ये बहुत बड़ी गलती होती है आप लोगों से, पूरी डिटेलिंग में जाते नहीं हो आप। जो एच मिंट मार्क वाला मैंने फ़ोटो डाला था वन रुपीज़ का, जबकि मैंने लास्ट वीडियो में बताया हूँ, उसके बावजूद अभी भी लोग मुझे मैसेज कर रहे हैं एच मिंट मार्क वाला कॉइन है मेरे पास, और उस वीडियो में भी कमेंट कर रहे हैं बिना पूरा वीडियो देखे। तो ये थोड़ा सा गलत होता है, आप लोगों को पूरी वीडियो देखनी चाहिए। उसके बाद आपके पास अगर कोई ऐसी चीज़ है जो Scare या रेयर कैटेगरी की अवेलेबल है तो उसको बेचने के लिए आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। और रेयर कैटेगरी के ही कॉइन्स बिकते हैं, ये मैं बार बार रिपीट करूँगा। और जितनी वीडियो बनेगी ये सारी कुछ ऐसी बातें हैं जो मैं बार बार रिपीट करूँगा, ताकि आप लोगों के दिमाग में ये बात फिट हो जाए कि कौन से सिक्के बिकते हैं, क्या चीज़ों को ध्यान रखना होता है, अवेयरनेस किस किन चीज़ों की रखनी है। ये बार बार मेरे वीडियोस में रिपीटेशन आएगा, लेकिन मैं बताते रहूँगा, because जब तक ये रिपीटेशन नहीं होगा, मुझे पता है लोगों के माइंड में ये सारी चीज़ें बैठेगी नहीं। क्योंकि अभी भी मुझे लोग कॉल करके यही बोलते हैं कि सर मेरे पास Old Coin है, क्या आप बाय करोगे? मैसेज करके भी यही लिख रहे हैं कि सर Old Coin है सर मेरे पास, क्या आप लोगे? जबकि मैं हर वीडियो में बता रहा हूँ कि सिर्फ़ और सिर्फ रेयर कैटेगरी के कॉइन ही बिकते हैं। तो मैं ही नहीं, बहुत सारे यूट्यूबर बता रहे हैं, लेकिन माइंडसेट ये हो गया है old coin, old coin, old coin. तो इस वजह से वो माइंडसेट को ब्रेक करना ज़रूरी है, और वो ब्रेक तभी होगा जब बार बार हम लोगों को बताएंगे कि Old Coin नहीं, रेयर कॉइन, रेयर कॉइन और रेयर कॉइन ही बिकेंगे। वैसे ही रेयर नोट्स ही बिकेगी। Scare कैटेगरी जो थोड़ा और कम दुर्लभ होते हैं वो बिकते कम है, और उसको बेहतर होता है कि हम अच्छे से उसको प्रिजर्व करके अच्छे से उसको संभाल के रखें, ताकि आने वाले टाइम में जब उसका भाव बढ़ जाए दो साल, पाँच साल, दस साल के बीच में, तब हम उसको बेचें।
तो ये तरीका होता है इस इंडस्ट्री में काम करने का। और Scare कैटेगरी के कॉइन्स जितने भी रिपब्लिक इंडिया के मैंने बताए हैं नौ पार्ट में, उसको आप लोग ज़रूर देखो ताकि वो आपको बहुत फ़ायदा करेगी वो सीरीज़। और जो अभी मेरी एक सीरीज़ चल रही है जो मैं सेलेबल कॉइन बता रहा हूँ, जिसमें वन रुपीज़ को कंप्लीट किया हूँ मैंने 1950 से लेके 2022 तक। वैसे ही 1950 से लेके 2022 तक 50 पैसे की कॉइन का भी मैंने पार्ट कवर किया है। तो उसकी भी सीरीज़ जो चलेगी तो पूरा वो एक सेलेबल कॉइन की सीरीज़ आपको देखनी है। दूसरा आपको जो हम Scare कैटेगरी के कॉइन्स बताए जो कलेक्टेबल कॉइन्स है उसकी भी सीरीज़ देखनी है, आपको बहुत अच्छा नॉलेज उसमें मिलेगा। तो ठीक है, आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में। अब हम बात करेंगे यही One Pice वाले कॉइन की, घोड़े वाले कॉइन की। तो इसकी कुछ डिटेलिंग में जाते हैं हम आगे। स्पेसिफिकल इसकी अगर डिटेलिंग्स में जाएंगे, यानी कि इसकी फ़िज़िकल स्पेसिफिकेशन पे, टेक्निकल स्पेसिफिकेशन भी बोलते हैं इसको, तो ये One Pice का कॉइन है। ठीक है, अब ये One Pice क्या होता है इससे रिलेटेड भी थोड़ा इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा। उन्नीस सौ सत्तावन के बाद एक पैसे का कॉइन आया था। उन्नीस सौ सत्तावन के पहले जो कॉइन चलता था वो One Pice चलता था। अब ये One Pice और एक पैसे में क्या फ़र्क है? तो One Pice जो है ये वन आना, टू आना, फोर आना, एट आना की सीरीज़ से रिलेटेड है ये। और वन पैसा जो है, वन पैसा, टू पैसा, फाइव पैसा, थ्री पैसा, टेन पैसा, ये हंड्रेड पैसे से रिलेटेड है। यानी कि पहले जो था, जब ब्रिटिश गवर्नमेंट चलती थी तो उनके टाइम पे जो मॉनेटरी सिस्टम था, पैसों का जो मॉनेटरी सिस्टम उन्होंने बनाया था, तो उसमें उनके यहाँ पे जो काउंटिंग होती थी, एक रुपये में वो थे सोलह आना। ठीक है, एक रुपये में सोलह आना थे। और ऐसे ही एक आने में चार Pice होते थे। जैसे अभी जब हम देखते हैं तो एक रुपये में सौ पैसा होता है, बराबर। पचास पैसे में पचास पैसे होते हैं, पच्चीस पैसे में पच्चीस पैसे होते हैं, दस पैसे में दस पैसे होते हैं। लेकिन उस टाइम पे पैसा नहीं चलता था, उस टाइम पे आना चलता था। तो एक आना में चार Pice होते थे और सोलह आना में चौंसठ Pice होते थे। तो सोलह आना का पहले एक रुपया बनता था, लेकिन उन्नीस सौ सत्तावन के बाद ये चीज़ चेंज हो गई, One Pice की जगह एक पैसा आने लगा। ठीक है, तो अभी हम जो बात कर रहे हैं ये One Pice की है, यानी 1950 से 1955 तक ये सिक्के ढले थे। आ, हमारी भारत गवर्नमेंट ने ही इसको ढाला था, लेकिन सिस्टम वही चल रहा था One Pice वाला। तो इसमें जो है, इसकी स्पेसिफिकेशन पे बात करें तो ये ब्रॉन्ज मेटल से बने थे। एक होता है कॉपर, जो तांबा जिसको बोलते हैं, ब्रॉन्ज यानी कि दो मेटल से बना हुआ ये मेटल होता है, एक तांबा होता है इसमें और एक और मेटल होता है, उसको हिंदी में कांसा शायद बोलते हैं। तो ये दो मेटल को मिला के ये ब्रॉन्ज मेटल में बनाए जाते थे, बिकॉज़ इसकी वैलिडिटी बढ़ जाती है, लेकिन कॉपर की इतनी वैलिडिटी नहीं रहती। कॉपर के बने हुए जो सिक्के हैं आज भी जो पुराने हमें मिलते हैं वो ज़्यादा अच्छी कंडीशन में नहीं मिलते, लेकिन जो ब्रॉन्ज़ में बने हुए पुराने सिक्के हैं, ब्रिटिश गवर्नमेंट के टाइम से ही बने हुए सिक्के ब्रॉन्ज़ के, तो वो सिक्के ज़्यादा बेहतर कंडीशन में मिलते हैं। तो इस वजह से ब्रॉन्ज़ को इस्तेमाल किया गया। और आगे बढ़ें तो वेट की बात करें, इसका जो 1950 का सिक्का था वो तीन ग्राम का था। उन्नीस सौ इक्यावन से 1955 के जो सिक्के थे वो दो ग्राम के थे। ठीक है, ये थोड़ा सा फ़र्क है। 1950 वाला एक ग्राम ज़्यादा आपको मिलेगा और उन्नीस सौ इक्यावन से 1955 के दो ग्राम के थे। और इनका डायमीटर था 21.33 mm, शेप सर्कुलर था। थिकनेस यानी कि उसकी जो बॉर्डर होती है उसकी मोटाई एक की बात करें तो 1.6 mm 1950 वाले में थी, 1.2 mm उन्नीस सौ इक्यावन से 1955 वाले में थी। तो ये हो गई इसकी टेक्निकल स्पेसिफिकेशन। ये जानना इसलिए ज़रूरी होता है कि अगर कोई आपको फेक कॉइन मिल जाए तो आप इस स्पेसिफिकेशन से उसको पहचान सकते हैं। ठीक है, अब थोड़ा सा डिटेलिंग में जाते हैं और आगे बढ़ते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो आपको ध्यान रखने हैं। जो वन Pice था ये पहले जो इशू हुआ था बॉम्बे और कलकत्ता मिंट से इशू हुआ था 1950 से उन्नीस सौ बावन में। ठीक है, और इसमें जो मिंट मार्क थे बॉम्बे में डायमंड था और कलकत्ता का आपको पता है कोई भी मिंट मार्क नहीं होता है। लेकिन उन्नीस सौ तिरपन उन्नीस सौ चौपन में ये कॉइन्स जो बने वो बॉम्बे, कलकत्ता और हैदराबाद मिंट के बने। ठीक है, और 1955 में जो बने वो बॉम्बे और हैदराबाद मिंट के। ठीक है, अब हैदराबाद मिंट का ज़्यादातर लोगों को क्या पता है, फाइव पॉइंटेड स्टार मार्क, यानी स्टार जो होता है जो अक्सर मैं बताते रहता हूँ वो है five pointed star mark, star mark Hyderabad का। लेकिन उससे इसमें और दो कैटेगरी आती है, तो वो दो कैटेगरी क्या है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। एक मिनट देखिए, ये एक है स्प्लिट डायमंड, यानी कि डायमंड बीच में से टूटा हुआ जैसे लगेगा आपको, अलग हुआ है, और एक है डायमंड के बीच में डॉट। ठीक है, तो ये जो दो मार्क थे ये लगभग 1955 तक जो कॉइन्स छपे हैं, 1960 तक इवन जो कॉइन छपे हैं उसमें यही सीरीज़ दिखने मिलती है हैदराबाद मिंट की। ठीक है, इवन मेरे को जहाँ तक याद है ये उन्नीस सौ बासठ तक ये सीरीज़ चली है। उन्नीस में स्टार वाला मार्किंग स्टार्ट हो गया। उन्नीस सौ बासठ तक जो चला है यही तरीके से स्प्लिट डायमंड और डायमंड के बीच में जो डॉट होता है, इस तरीके से हैदराबाद मिंट की पहचान हुआ करती थी। तो ये चीज़ इसलिए बता रहा हूँ, ये इम्पोर्टेंट है क्योंकि आगे जो सिक्के मैं बताने वाला हूँ उन सिक्कों में ये मिंट मार्क की वजह से ही उसकी प्राइसिंग डिसाइड होगी। कुछ सिक्के रेयर बन जाएंगे, कुछ Scare बन जाएंगे। तो आपको ध्यान रखना है, स्प्लिट डायमंड यानी कि बीच में से टूटा हुआ दिखेगा और डायमंड के बीच में डॉट, ये दो मेन पॉइंट्स है, ठीक है। तो ये इस तरीके से फिर कॉइन्स बनने लगे। और बॉम्बे मिंट का तो सिर्फ डायमंड होता है, ये बात ध्यान रखना है आपको, उसमें ना स्प्लिट होता है ना डॉट होता है, ओके। तो अब आगे बढ़ते हैं, प्राइसिंग को भी समझ लेते हैं क्या प्राइसिंग है। जो डिटेलिंग मुझे मेरे रिसर्च में मिली है उस पर मैं बता रहा हूँ आपको। इसमें जो 1950 से लेके 1955 तक जो सिक्के आए हैं, इसमें एक होता है रेयर कॉइन और दो कॉइन ऐसे हैं जो Scare कैटेगरी के हैं, या आप बोल सकते हो उसमें से एक और है जो थोड़ा सा रेयर कैटेगरी की तरफ ही है और एक Scare में है, लेकिन एक थोड़ा ज़्यादा रेयर कैटेगरी का कॉइन है, उसकी भी बात करेंगे, उसकी भी डिटेलिंग में समझेंगे। तो 1950 से उन्नीस सौ तिरपन तक अगर हम ये चार्ट देखते हैं तो इसमें बॉम्बे कलकत्ता मिंट के जो भी कॉइन्स है उसकी प्राइसिंग अगर आप देखोगे तो दस रुपये से पाँच रुपये से शुरू होती है, तीस रुपये तक जाती है। मतलब फ़ाइन कंडीशन में ये पाँच रुपये में बिक रहे हैं, वेरी फाइन में दस रुपये में, एक्स्ट्रा फाइन में पंद्रह रुपये में और यूएनसी में तीस रुपये तक इसको बेचा जा रहा है। तो ये कॉमन कॉइन्स है, बहुत लोगों के पास होते हैं, दिखने में आपको सेम ही दिखेंगे लेकिन ये कॉमन है, इसकी छपाई ज़्यादा हुई है, ये ज़्यादा मिंट किए गए हैं, इस वजह से ये कॉमन कॉइन्स है। लेकिन इसमें जो एक रेयर कैटेगरी का कॉइन आता है वो है उन्नीस सौ तिरपन का हैदराबाद मिंट का कॉइन, और ये है स्प्लिट डायमंड मार्क वाला। ये बात को ध्यान रखना है, ये है स्प्लिट डायमंड मार्क वाला उन्नीस सौ तिरपन का। तो इसके प्राइसिंग की अगर बात करें तो फाइन कंडीशन में जहां दूसरे सिक्के पाँच रुपये में बिक रहे थे, ये दो हज़ार में बिकेगा। वेरी फाइन कंडीशन में जो दूसरे सिक्के दस रुपये में बिक रहे थे, ये पाँच हज़ार में बिकेगा। एक्स्ट्रा फाइन में जो पंद्रह रुपये में बिक रहे थे, ये दस हज़ार में बिकेगा। यूएनसी कंडीशन में जो दूसरे सिक्के तीस रुपये में बिक रहे हैं, ये सिक्का आपको लगभग तीस हज़ार भी दिला सकता है। लेकिन यूएनसी कंडीशन में मिलना मुश्किल होता है, लेकिन अगर मिल गया तो तीस हज़ार रुपये तक, पच्चीस से तीस हज़ार रुपये तक आपको इसका ईजिली मिल सकता है, ठीक है। तो ये समझिए दो हज़ार से लेके दस हज़ार के बीच में उन्नीस सौ तिरपन का जो कॉइन है हैदराबाद स्प्लिट डायमंड घोड़े वाला, ये आपको आराम से दो हज़ार से दस हज़ार रुपये दिला सकता है।
और उन्नीस सौ चौपन का अगर आप देखोगे बॉम्बे और कलकत्ता मिंट, ये भी पाँच रुपये से तीस रुपये वाला ही है। लेकिन उन्नीस सौ चौपन में एक फिर से हैदराबाद मिंट का Scare कैटेगरी का कॉइन आता है, जिसकी कीमत स्टार्ट होती है तीन सौ से जाती है लगभग ढाई हज़ार रुपये तक, ठीक है। तो यूएनसी की तो वैसे मिलना मुश्किल है, तो आप ये समझिए तीन सौ से पंद्रह सौ के बीच में इसकी प्राइसिंग है, ठीक है। और वैसे ही उन्नीस सौ पचपन में बॉम्बे मिंट का कॉमन है, या थोड़ा सा Scare बोल सकते हैं आप, ये बीस रुपये से डेढ़ सौ रुपये तक बिकता है। और उन्नीस सौ पचपन का एक और एक रेयर कैटेगरी ही कहूँगा मैं इसको, आ, लेकिन रेयर में एक्सट्रीम रेयर नहीं है, रेयर कैटेगरी का फर्स्ट स्टेज बोल सकते हैं आप इसको। तो इस कॉइन को अगर आप देखोगे तो ये पाँच सौ रुपये से चार हज़ार के बीच में बिकता है। यूएनसी कंडीशन जाते जाते चार हज़ार और नॉर्मली फाइन कंडीशन में ये पाँच सौ में बिकेगा। तो आपको ध्यान रखना है, जो हैदराबाद मिंट मार्क है उसकी पहचान को ध्यान रखना है। स्प्लिट डायमंड होना चाहिए या डायमंड के बीच में डॉट होना चाहिए, ठीक है। स्प्लिट डायमंड वालों की यहाँ पे प्राइसिंग ज़्यादा है, इसको ध्यान रखना है। उन्नीस सौ तिरपन का हो, उन्नीस सौ चौपन का हो, उन्नीस सौ पचपन का हो, स्प्लिट डायमंड होगा तो ये प्राइसिंग हमें मिलने वाली है। तो हो सकता है मैंने आपको कंफ्यूज किया हो, लेकिन मेरी कोशिश है, मैं आसान भाषा में मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ। स्प्लिट डायमंड की फ़ोटो भी दिखा दिया मैंने आपको किस तरीके से होती है और डायमंड के बीच में डॉट किस तरीके से होता है। तो वैसे ही अगर इसके बैक साइड में अगर देखोगे आप कॉइन के, तो आपको वहाँ पे इस तरीके से अशोक स्तंभ मिलेगा जिसमें तीन लायन बने हुए होते हैं, ठीक है। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यहाँ पे लिखा होगा। पीछे एक स्टार दिखेगा आपको, इस स्टार को देख के ये कंफ्यूज मत होना कि ये मिंट मार्क है। मिंट मार्क ईयर के नीचे है, ठीक है। जो घोड़े वाली फ़ोटो है उसके नीचे जो ईयर है, ईयर के नीचे यहाँ पे आपको मिंट मार्क देखने मिलेगा। और ये सिक्का बहुत छोटा होता है तो मिंट मार्क को देखना इतना आसान नहीं होगा आपको, तो इसके लिए आपको मैग्नीफाइंग ग्लास ही लगाना पड़ेगा, उसके बिना ये सही से आप पहचान नहीं पाओगे। स्प्लिट डायमंड डायमंड में फ़र्क नहीं कर पाओगे आप। तो ये कुछ इम्पॉर्ट बातें थी हमारे वन Pice से रिलेटेड, जिसको मैंने पूरा कवर करने की कोशिश की। उन्नीस सौ पचास से उन्नीस सौ पचपन तक डिटेलिंग बता दी आपको चार्ट के थ्रू। <clears throat> एक ही वीडियो में हमने इसको कंप्लीट कर लिया है। वैसे ही उन्नीस सौ सत्तावन से उन्नीस सौ तिरसठ के बीच में जो वन पैसा स्टार्ट हुआ उस पर भी मैं एक अलग वीडियो बनाऊंगा। और साथ साथ में अभी जैसे ये प्राइसिंग की बातें हो गई, डिटेलिंग की बात हो गई, तो मैं हर वीडियो में जो आगे का पार्ट होता है, जो एंडिंग का पार्ट होता है, वो अपने मेंबर से रिलेटेड, मेंबरशिप से रिलेटेड बात करता हूँ, बुक से रिलेटेड बात करता हूँ। तो नए लोगों को कुछ दिक्कत ये भी आई है, देखने में मिला है मुझे, पेमेंट भेजने में उनको मेरा नाम नहीं पता था, इस वजह से वो पेमेंट नहीं कर पाए। तो तो इसलिए यहाँ पे आपको मैं दिखा रहा हूँ कि नाम अगर आप देखोगे ना बैंकिंग डिटेल के नीचे, अब मैंने नाम भी यहाँ पे इस फ़ोटो में दे दिया है। हालांकि मैं हर वीडियो में मैं दिखाते रहता हूँ मेरा नाम, अगर जिसको नहीं पता है तो ये मेरा नाम आप देख लो, फैज़ान यू शेख, ठीक है। ये बैंकिंग डिटेल के साथ ये अकाउंट HDFC का मेरा है और यही HDFC का अकाउंट मेरा जुड़ा हुआ है स्कैनिंग कोड जो मैंने यहाँ पे लगाया है उसके साथ। लेकिन जब आप स्कैन करोगे तो आपको फैज़ान शेख नाम नहीं लिख के आएगा, आपको DIM online trader and finance लिख के आएगा, ठीक है। तो ये बात का ध्यान रखना, यूट्यूब चैनल का नाम यहाँ पे लिख के आएगा, लेकिन ये मेरा ही अकाउंट है। तो इस स्कैनिंग कोड को जब आप स्कैन करोगे तो ऑनलाइन ये लिख के आएगा DIM online trader and finance. और अगर आप कैश डिपॉजिट कर रहे हो या बैंकिंग डिटेल फिलअप करके पेमेंट कर रहे हो तो उसमें जब आप नेम डालोगे तो नेम में लिखना है फैज़ान यू शेख, ठीक है। ये मेरा पर्सनल अकाउंट है, इसी पे आपको पेमेंट करनी है। बुक के लिए छः सौ रुपया, मेंबरशिप के लिए बारह सौ रुपया। और पेमेंट करने के बाद स्क्रीनशॉट आपको मेरे ये नंबर पे भेजना है nine six double nine zero six five zero six four, या आपने कैश वगैरह डिपॉजिट किया है तो उसकी फ़ोटो लेके भेजना है। तो जिसको मेंबरशिप लेनी है वो मुझे WhatsApp पे पहले मैसेज कर दो, आपका सिटी का नाम, आपका नाम, और आप ये मैसेज करो कि सर मैं मेंबरशिप लेना चाहता हूँ या लेना चाहती हूँ। और जिसको बुक चाहिए वो ये लिख दे कि सर मुझे बुक चाहिए और आपका नाम और आपका एड्रेस वगैरह मुझे भेज दो। तो मैं जो मेंबरशिप वाले हैं उनको भी डिटेलिंग भेज दूँगा और बुक्स जो लेना चाहते हैं उनको भी डिटेलिंग भेज दूँगा। तो बहुत से लोग मुझे कॉल पे बात करने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन कॉल पे बात हो नहीं पा रही है। उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ यही है कि अभी काफ़ी लोग यूट्यूब चैनल पे नए आ चुके हैं, पहले थोड़ा कम लोग थे, तो अभी ऐसा हुआ है कि ज़्यादा लोग होने की वजह से आ, सबका मैं यहाँ पे रिप्लाई नहीं, ऑनलाइन में बात नहीं कर पाऊँगा। रिप्लाई तो मैं WhatsApp पे सबको दे रहा हूँ, लेकिन जो कॉलिंग पे बात होती है वो अब सबसे नहीं हो पा रही है। जो मेरे मेंबर हैं उनको मैं पर्सनल मेरा नंबर देता हूँ, जो ऑर्बिट के मेंबर बनते हैं, तो वहाँ पे वो लोग मेरे से कांटेक्ट में आ सकते हैं। लेकिन जो जनरल पब्लिक है जो फ़ोटो भेज भेज के पूछती है कि ये सिक्के बिकेंगे क्या या बिकवा दो मेरे सिक्के, तो उनके लिए तो यही नंबर है। और उनको एक चीज़ और मैं कहूँगा कि भाई आप लोग जो फ़ोटो भेज रहे हो ना, थोड़ा सा ध्यान रखो, ख्याल रखो, फ़ोटो आपको एक साथ बहुत सारे सिक्कों की नहीं भेजनी है, ठीक है। जैसे आप सिक्के रख देते हो उसके बाद बस फ़ोटो निकाल के भेज देते हो, तो ऐसा नहीं होता है। सिक्के की आ, उस पर लिखा हुआ क्या होता है वो देख के सिर्फ नहीं पता चलेगा, या फ़ोटो देख के सिर्फ नहीं पता चलेगा कि जैसे इंदिरा गांधी का सिक्का है या आप कोई भी कॉमरमेटिव कॉइन भेज रहे हो तो वो कॉमरमेटिव की छाप देख के आ, मुझे नहीं पता चलेगा वो Scare भी है या नॉर्मल है, तो मैं वैसे नहीं बता पाऊँगा। तरीका यह है कि जो ईयर होता है, ईयर के नीचे जो मिंट मार्क होता है उसको देखना होता है। तो वो साइड की फ़ोटो आपको क्लियर मुझे एक साथ बहुत ज़्यादा सिक्के नहीं, पाँच या छः सिक्कों को रख के क्लियर फ़ोटो भेजनी है। अब आपके पास अगर पचास सिक्के हैं अगर मैं एक एक भेजने बोलूँ तो आप पचास फ़ोटो भेज दोगे। इसके लिए पाँच या छः सिक्के रख के क्लियर फ़ोटो ईयर वाली साइड की भेजनी है, दोनों साइड की नहीं भेजनी। जब तक मैं बोलूँ नहीं कि कोई कॉइन का मुझे ओवर साइड का भी फ़ोटो भेजो, तो सिर्फ ईयर वाली साइड का फ़ोटो भेजा करो, ठीक है। तो ये आज की वीडियो थी, उम्मीद है आज की वीडियो से भी आज कुछ आपको नया सीखने मिला होगा। और जिन लोगों को आ, कोई भी मेरे से रिलेटेड क्वेश्चन पूछना है वो पूछ सकते हैं, मेरे WhatsApp नंबर पे डाल सकते हैं अगर वो लोग आना चाहते हैं। कुछ लोगों ने मुझे ये भी क्वेश्चन किया कि ऑफिस विज़िट करना चाहते हैं, तो मैंने एड्रेस वगैरह उनको सेंड भी कर दिया है। तो संडे शायद वो लोग ऑफिस विज़िट करेंगे। कुछ हैं जो संडे करने वाले, कुछ फ्राइडे को करने वाले। तो आप लोग आ सकते हो कभी भी। भिवंडी में मेरा ऑफिस है, ठाणे डिस्ट्रिक्ट, भिवंडी सिटी, महाराष्ट्र में, मुंबई के करीब। थाना यानी कि ये ठाणे डिस्ट्रिक्ट पड़ता है मुंबई के वेस्टर्न एरिया में, ठीक है। मुंबई से 20-25 किलोमीटर की रेंज में ठाणे डिस्ट्रिक्ट आ जाता है और ठाणे से भिवंडी 10-15 किलोमीटर की रेंज में आ जाता है। तो ऑलमोस्ट मुंबई से आप समझ लो कि 40 किलोमीटर की रेंज में भिवंडी आ जाता है। तो आप लोगों को अगर आना है तो आप मुंबई से भी आ सकते हैं, ठाणे से भी आ सकते हैं, कल्याण से ये 10 किलोमीटर है, ठीक है। और जो वसई वगैरह से आते हैं तो वसई से भी ट्रेन डायरेक्ट भिवंडी की मिलती है। भिवंडी स्टेशन उतर के आपको फिर यहाँ पे आना पड़ेगा। मेरा ऑफिस का एड्रेस मैं आप लोगों को भेज दूंगा, जिनको आना है वो मुझे WhatsApp पे मेरा एड्रेस मांग सकते हैं, मैं दे दूंगा। तो और जो रह गया एग्ज़ीबिशन से रिलेटेड, जो लोग सवाल कर रहे हैं कि एग्ज़ीबिशन का बताइए कहाँ कहाँ पे एग्ज़ीबिशन लगने वाला है, तो एक एग्ज़ीबिशन जहाँ पे मैं जाने वाला हूँ, मतलब मेरी उम्मीद है कि मैं जाऊँगा, वो है पूना का एग्ज़ीबिशन। तो पूना में जब वो एग्ज़ीबिशन लगेगा तो मैं आपको अपडेट कर दूँगा कुछ दिन पहले, अगर मैं वहाँ जाने वाला हूँ। रह गया जिनको नहीं पता है कहाँ का एग्ज़ीबिशन लगने वाले, तो मैं कम्युनिटी टैब में फ़ोटो डाल दूँगा, आप लोग उसमें से देख लेना। और अभी वीडियो के एंड में भी फ़ोटो डाल दूँगा, इसलिए बोलता हूँ कि पूरा वीडियो देख लिया करो आप, ठीक है। तो आज के वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में कोई अपडेट के साथ फिर से अवेलेबल हो जाएंगे। बाय।